ओम श्यांदी हम कितने भग्यवान हैं, के स्वयम भग्वान हमको पढ़ाने आते हैं, और पढ़ाई भी कितनी स्रेश्ट और कितनी सहज और लख्ष मनुस्य से देवता बनना कभी सोचा भी नहीं था, क्या हम भी कोई मनुस्य से देवता बनेंगे, इतना ही नहीं, देव क्युक के मालिक बनेंगे, विश्व महराजन बनेंगे, विश्व की बादशाही हमारे हाथ में आ जाएगी, कभी सुनते थे के फलाने रिशी ने या राजा ने देव पद, इंद्र पद पाने के लिए, इंद्र की राजाई पाने के लिए, सत्य का सिंगासल पाने के लिए गोर तपस्या की, इंद्र परिशान हो गए, तो विगन डालने लगे, लेकिन वो व्यक्ति सफल हो गया, तो हम सभी भी अब तपस्चा कर रहे हैं मनुस से महान देवता बनने की महान संपदा के हम मालिक होंगे जहां कोई चिंता नहीं होगी जहां ये मनोविकार नहीं होंगे जहां दुख रोग सोक नहीं होंगे जहां पढ़ाई का कोई बर्डन नहीं होगा सोच लें पढ़ाई पढ़ लें, उन्हें अच्छी नोकरी मिल जाए, कितनी महनत करते हैं, और उसमें टेंशन कितनी है, वो भी नोकरी मिलती है, एक छोटे से परिवार की पालना होती है, एक छोटा सा घर मिल जाता है, और सोचो हमें क्या मिल रहा है, दो युक के लिए महान भग्ये, सत्यों और त्रेता युग कुछ भी कमाना नहीं पड़ेगा, और द्वापर युग भी सब कुछ सहज प्राप्थोता रहेगा, ऐसे महान भग्ये को पाने के लिए हम क्या कर रहे हैं, जिसमें कोई कमाई की चिंता नहीं, जहां कोई समस्या नहीं, जहां कोई नोकरी और ट साते रहेंगे, तो हमें मनुष्य से देवता बनना है, ध्यान दें, हमारे संसकार भी बहुत रोयल हो जाने चाहिए, बड़े सोफ्ट हो जाने चाहिए, मांगने के संसकार, देव संसकार नहीं है, बुरे वचन बोलने के संसकार, कतु वचन बोलके दूसरों को पीडा देन करने के संसकार, इगो से प्रेदित संसकार, बात बात में क्रोध करने के संसकार, ये देव संसकार नहीं है, हमें रोयल बनना है, हम रोयल बाप के रोयल बच्चे भी हैं, और देव युक की महानात्माएं भी हैं, और पुने हमें मनुस से देवता बनना है, ये लक्स अपना क पायम रख लें और अपने चित्र बनाया करेंगे जब हम देवता थे या जब हम देवता होंगे तो हम ऐसे होंगे हम चलेंगे कैसे हम देखेंगे कैसे हम बोलेंगे कैसे हम सुनेंगे कैसे हम खाएंगे कैसे सोएंगे कैसे इन सब में बहुत रोयल्टी होगी चेहरों पर कितना तेज होगा कोई टेंशन की रेखा नहीं कोई सिकुडन नहीं कोई उदासी इंता नहीं रोयल चेहरा, रोयल संसकार तो अपने उन संसकारों को सामने रख कर हम अपने वर्तमान संसकारों को भी बहुत रोयल बनाएंगे हम जैसा royal तो चारो युगों में कोई होता ही नहीं पुझ्य जब हम बनते हैं तब भी सोचो कितने royal हैं हम तो आज सारा दिन हम अपने देव स्वरूप को और अपने पुझ्य स्वरूप को याद करेंगे जो दोनों ही बहुत royal हैं हम देखेंगे एक और हमारा देव स्वरूप इस्तित है तो दूसरी और हमारा पुझ्य स्वरूप पुझ्य स्वरूप में आप कोई भी अपना स्वरूप चुन लें एक स्वरूप अपना फिक्स कर लें ये मेरा पुज्य स्वरूप है और बार-बार उसका अभ्यास करें तो कभी मैं अपने देव स्वरूप में बहुत रोयल अपने को चलता हुआ देखें कैसे हम बोल रहे हैं उसकी वीजन बनाएं कैसे हम व्यवार कर रहे हैं उसकी वीजन बनाएं दूसरी और हमारा पुज्य स्वरूप चाहे विग्न विनासक गनेश चाहे महाविष्णो से सईया पर विराजमान विष्णो चाहे महावीः चाहे और कोई जो आपको प्रिये हो उसे अपने सामने रखें और जैसे हमारा वो स्वरूप दोनों स्वरूप हमें देखकर मुश्क्रा रहे हैं और याद दिला रहे हैं मैं तुम्हारा ही स्वरूप हूँ ऐसे अपने पुज्य स्वरूप और देव स्वरूप की सारे दिन प्रैक्टिस करेंगे तो आप सब को बहुत बहुत थैंक्स, ओम श्यान्टी